खाना चाहे जैसा भी हो, अगर खाने के साथ अचार मिल जाए तो खाने का स्वाद और बढ़ जाता है और फीका खाना भी टेस्टी लगने लगता है। तो आज मैं शेयर करने वाली हूँ बहुत ही टेस्टी चटपटी आम के अचार की रेसिपी। बनाना बहुत ही आसान है और आप इस आम के अचार को एक बार बनाकर साल भर या फिर उससे ज़्यादा के लिए भी स्टोर कर सकते हैं। तो फिर चलिए बिना किसी देरी के आज की रेसिपी शुरू करते हैं। अचार बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक किलो कच्चा आम। सबसे पहले आम को पानी से अच्छे से साफ करके साफ कपड़े से पोंछ लिया है ताकि इसमें थोड़ा भी पानी ना रहे। उसके बाद मैंने आम को इस तरीके से छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। सबसे पहले हम इसमें डालेंगे एक चम्मच भर के हल्दी। उसके बाद हल्दी को आम में अच्छी तरह से मिला देंगे ताकि सारे आम में हल्दी अच्छे से कोट हो जाए। और इस टाइम पे हमें आम में नमक बिल्कुल भी नहीं डालना है। अब इस आम को हम एक साफ कपड़े में फैला के एक से दो दिन के लिए अच्छे से धूप दिखा देंगे ताकि आम में जो मॉइस्चर है वो ख़त्म हो जाए। अचार का मसाला तैयार करने के लिए हम लेंगे एक पैन में चार बड़ा चम्मच सरसों, दो बड़ा चम्मच सौंफ, दो बड़ा चम्मच साबुत जीरा, एक बड़ा चम्मच मेथी के दाने और एक बड़ा चम्मच कलौंजी जिसे काला जीरा भी बोला जाता है। और तीखापन के लिए तीन से चार सूखी लाल मिर्च ऐड करेंगे। लाल मिर्च आप अपने हिसाब से ऐड करें जितना तीखा आपको पसंद हो। अब इन सारे मसाले को लगातार चलाते हुए एक मिनट के लिए भून लेंगे। मसालों को मैंने थोड़ी देर के लिए भून लिया है और इसमें से एक सौंधे से खुशबू भी आने लगी है। तो इस टाइम पे गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और मसाले जब थोड़े से ठंडा हो जाए तब इसे हम एक मिक्सी के जार में डालेंगे और इस तरीके से दरदरा पाउडर तैयार कर लेंगे। अब हम एक हमाम दस्ता में लेंगे दस से पंद्रह लहसुन की कलियां और लहसुन को थोड़ा सा हम क्रश कर लेंगे। लहसुन का हमें थोड़ा सा ही क्रश करना है, इसका पेस्ट नहीं बनाना है। अब लेंगे हम एक पैन में आधा कप सरसों का तेल। अचार बनाने के लिए आप यहाँ पे सरसों का तेल ही लें और तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे जब तक कि इसमें से धुआं ना आने लगे। उसके बाद गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसमें क्रस्ट किया हुआ लहसुन डाल देंगे ताकि लहसुन का फ्लेवर तेल में अच्छे से आ जाए। तेल काफ़ी गर्म है इसलिए इस टाइम पे हमें गैस का फ्लेम बंद कर देना है, नहीं तो लहसुन जो है बहुत ज़्यादा फ्राई हो जाएगा। लहसुन का कलर जब हल्का सा चेंज हो जाएगा तब हम पैन को गैस से उतार देंगे और साइड में रखेंगे। अब एक बड़े से बर्तन में तैयार किया हुआ अचार का मसाला डालेंगे। साथ ही इसमें हम ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इससे अचार का कलर बहुत अच्छा आएगा। और जो हमने तेल गरम करके रखा है वो भी डाल देंगे।
और मसालों को तेल में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसालों को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम आम डाल देंगे। मैंने आम को यहाँ पे दो दिन के लिए धूप दिखाया है और आप देख सकते हैं आम का जो मॉइस्चर है वो काफ़ी कम हो गया है। इसी के साथ हम इसमें डालेंगे नमक। नमक जो है आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। नमक डालने के बाद सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद आप देख सकते हैं एक एक आम में मसाले कितने अच्छे से कोट हो गया है। इसके बाद अचार को हम इसी बर्तन में और दो दिन के लिए धूप दिखा देंगे। अचार को दो दिन के लिए धूप दिखा दिया है मैंने। इसे और एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद आम का अचार जो है बिल्कुल तैयार है। और इस टेस्टी और चटपटे आम के अचार को लंबे समय तक रखने के लिए इसे हम कांच के जार में या फिर चीनी मिट्टी के बर्नी में स्टोर करेंगे। अचार को जार में डालने के बाद इसमें हम डाल देंगे और आधा कप सरसों का तेल। इससे अचार में नमी नहीं पड़ेगी और अचार हमारा लंबे समय तक चलेगा। इसके बाद अचार को आप और छः से सात दिन के लिए अच्छे से धूप दिखा दें और जब भी धूप दिखाएं जार का ढक्कन खोल दें, उसके बाद धूप दिखाएं ताकि अचार में नमी ना हो और अचार लंबे समय तक चले।